नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel craftbyvandana में। आज हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे कि आप कैसे धनिया पत्तियों को तीन से चार महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं, जिससे कि वो हमेशा फ्रेश रहेंगी और जो उनकी खुशबू है वो भी बरकरार रहेगी। तीन मेथड मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर वॉच कीजिएगा। धनिया हम सबको पता है कि हमारी सब्जी को जो खुशबू है, जो टेस्ट है, उसको बढ़ाने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है और ये हमारे हेल्थ के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। देखिए दोस्तों, शहरों में तो धनिया प्रॉपर तरीके से हमें मिल जाता है टाइम टू टाइम, लेकिन गांव में क्या होता है कि धनिया जैसे ही गर्मियाँ आएंगी धनिया मिलना बंद हो जाएगा। जो भी सब्जी बेचने वाले आते हैं वो धनिया लाना बंद कर देते हैं। एक तो उसका प्राइस ज़्यादा हो जाता है, दूसरा जो है धूप की वजह से धनिया बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है, जिसकी वजह से धनिया जो है गांव में प्रॉपर तरीके से नहीं मिल पाता है। आज इस वीडियो में मैं वही शेयर करूंगी कि कैसे आप अपने धनिए को प्रॉपर तरीके से स्टोर करके रख सकते हैं, जो कि आपका धनिया बिल्कुल फ्रेश रहेगा और जो उसकी महक है वो भी बिल्कुल एज it is रहेगी। बस तीन टिप मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तीनों टिप्स में से एक भी टिप्स आपको मिस नहीं करनी है। अगर आप एक भी टिप्स को मिस कर देंगे तो आपका धनिया ख़राब हो जाएगा और उसको आप लॉन्ग टाइम तक नहीं चला सकते। और हाँ दोस्तों, मैंने अपने चैनल पर पहले ही वीडियो शेयर किया हुआ है कि आप एक साल तक अपने मटर को कैसे स्टोर करके रख सकते हैं, तो वो वाली वीडियो भी ज़रूर देख लीजिएगा। लिंक आपको उस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, तो आप वहाँ से भी डायरेक्ट उसको चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहला जो प्रोसेस होता है वो धनिए को प्रॉपर तरीके से वॉश करना होता है, क्योंकि जब भी हम धनिए को अच्छे से वॉश करके यूज़ नहीं करते हैं उसमें इतने सारे मिट्टी के कण होते हैं जो कि हमारी हेल्थ को ख़राब करते हैं। तो इसलिए हमें प्रॉपर तरीके से धनिए को सबसे पहले वॉश करना है। दो से तीन बार पा, फ्रेश पानी में हम इसको वॉश करेंगे जब तक कि इसकी सारी की सारी मिट्टी रिमूव नहीं हो पाती। सेकंड स्टेप है, आपको कोई भी साफ टॉवल लेना है जो भी आप किचन में यूज़ करते हैं, और उसके ऊपर पूरे धनिए को अच्छे से फैला देना है। सात से आठ मिनट हम इसको एज it is फैले रखेंगे, जो कि इसका पानी है वो निकल जाए। इसके बाद क्या करना है, जैसे कि मेरे जो धनिया है उसमें बहुत ज़्यादा डंठल है तो मैं पत्तियों को अलग कर लूँगी। अगर आपके धनिए में बड़ी-बड़ी डंठल नहीं है तो आपको पत्तियों को अलग करने की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए मैंने अच्छे से धनिया की पत्ती को अलग कर लिया है और इसका एक फ़ायदा भी यह हुआ है कि जितनी भी ख़राब पत्तियां हैं वो रिमूव हो चुकी हैं, क्योंकि इसमें से हमें सारी की सारी ख़राब पत्तियों को हटाना है। अब हमें क्या करना है, दूसरा टॉवल लेना है। पहले वाला टॉवल थोड़ा गीला हो गया था इसलिए उसको स्किप करेंगे और दूसरा कोई कपड़ा लेंगे और उसके ऊपर धनिया पत्तियों को फैला देंगे और 10 मिनट तक पंखे की हवा में सुखाएंगे। यहाँ पर आपको धूप का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है। पंखे की हवा में हम इसको 10 मिनट के लिए रहने देंगे और आप देखिएगा जो पानी है प्रॉपर तरीके से वो सूख गया है।
क्योंकि अगर धनिया में थोड़ा बहुत भी पानी रह जाएगा तो आपका धनिया बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा। तो इसलिए हमें धनिया का जो पानी है वो प्रॉपर तरीके से रिमूव करना है। इसके बाद हम इसको छोटे-छोटे पार्ट में काट लेंगे, जितने कि आप काटना चाहते हैं। अभी इसका क्या करना है, देखिए मैंने अच्छे से इसको छोटे-छोटे पार्टिकल में अलग कर लिया है। अब आपको कोई भी एयर टाइट कंटेनर लेना है जो भी आपके पास अवेलेबल है। मेरे पास यहाँ पर फूड कंटेनर है क्योंकि ये एयर टाइट होते हैं, इसलिए मैं इनका यूज़ करूँगी। याद रखें जो भी आप कंटेनर यूज़ करें वो बिल्कुल साफ़ हो, किसी भी तरह की उसमें धूल मिट्टी ना हो। अब उसके बाद क्या करेंगे, टिश्यू पेपर लेंगे और टिश्यू पेपर को कंटेनर में लगा देंगे। इसके बाद हम धनिए को इसमें फिल करके रख देंगे। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, जो धनिया है जब हम डब्बे में कभी भी स्टोर करो तो यहाँ पर आपको जो कंटेनर है उसको आपको रखना है फ्रीज़ में। फ्रीज़र में आपको कभी भी नहीं रखना है। फ्रीज़र में रखेंगे तो धनिया बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा और अगर आप इसे फ्रीज़ में रखते हैं तो जो आपका धनिया है वो दो से तीन महीने तक ऐसे ही रहेगा। अब जब भी आप कोई सब्ज़ी बनाते हैं, कोई भी डिश बनाते हैं तो आपको कंटेनर को ओपन करना है और उसमें से थोड़े से धनिया की पत्तियों को यूज़ करना है जितना आप यूज़ करना चाहते हैं। उसके बाद वापस से कंटेनर को बंद करना है और वापस से आप इसे फ्रीज़ में रख दीजिए। और इस प्रोसेस को फॉलो करके आप अपने धनिए को काफ़ी टाइम तक फ्रेश रख सकते हैं। और हाँ, जो इसकी खुशबू है वो एज इट इज़ रहेगी क्योंकि यहाँ पर हमने एयर टाइट कंटेनर का यूज़ किया है, जिससे जो इसकी रियल स्मेल है वो बाहर नहीं जाएगी। जब भी आपको इसको यूज़ करने का मन करता है तो आप यहाँ से इसको निकालिए, कंटेनर को ओपन कीजिए, इसको जितना लेना है उतना लीजिए और उसके बाद कंटेनर को बंद करके आप इसको वापस से फ्रीज़ में रख दीजिए। उम्मीद करती हूँ ये जानकारी आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी।